Tauqeer Raza Khan साहब, आपने कहा कि कुछ लोग दुकानें चलाते हैं, कुछ लोग यही इल्ज़ाम आप पे लगाते हैं कि Tauqeer Raza Khan दुकान चलाते हैं अपने धर्म की आड़ में, और उस दुकान का नाम है इत्तेहाद मिल्लत काउंसिल। कभी इत्तेहाद मिल्लत काउंसिल कांग्रेस के साथ हो जाती है, कभी इत्तेहाद मिल्लत काउंसिल सपा के साथ हो जाती है, कभी बसपा के साथ हो जाती है। जो Tauqeer Raza Khan की डिमांड्स को पूरा कर दे उसके साथ ये सपोर्ट कर देते हैं। इनका कोई फिक्स एजेंडा नहीं है, बिल्कुल पेंडुलम की तरह मूव करता है। आपके आलोचक ये इल्जाम आप पे लगाते हैं, क्या कहना है आपका?
नहीं, एक तो ये कि मैं धार्मिक क़यादत नहीं करता, धार्मिक जलसों में तकरीर नहीं करता और धर्म का प्रचार प्रसार मेरी जिम्मेदारी नहीं है, वो दूसरे लोगों की जिम्मेदारी।
हम्म।
तो मैं धार्मिक काम ना करके मैं सियासी काम करता हूँ, क्योंकि सियासत बेहद ज़रूरी है मुसलमानों के लिए।
हम्म।
मुसलमानों को सूझबूझ के साथ सियासत करनी चाहिए, इसके इसलिए मैं।
हम्म।
दूसरी बात रही सवाल कि कांग्रेस की मैंने हिमायत की, मैंने आपकी भी हिमायत की थी जब पहली बार सरकार बनी थी ना।
हाँ, वो सवाल भी आगे है।
हाँ, तो कांग्रेस के साथ मेरा अलायंस हुआ था बाकायदा 2009 में।
2009 के चुनाव में।
2009 से पहले मेरा अलायंस हुआ था और उस वक्त हमारा उनसे ये तय हुआ था कि लोकसभा हम नहीं लड़ेंगे, लोकसभा आपको लड़ाएंगे। विधानसभा में हमें 20 सीटें उन्होंने दी थी Bareilly मंडल और आसपास की। तो उस वक्त हमने उनके साथ पूरी मेहनत की। उस वक्त वो अपनी uttar Pradesh में छः भी नहीं मान रहे थे, 22 सीटें uttar Pradesh में लोकसभा की उस वक्त उन्होंने जीती थी। Bareilly अपनी वो नहीं मान रहे थे, Bareilly भी मैंने जिता के भेजा था। लेकिन जब विधानसभा का चुनाव आया तो Rahul Gandhi ने और बाकी दूसरे नेताओं ने मुझसे ये बात कही कि आप 20 के बजाय 25 ले लो, लेकिन सिंबल हमारा रखो। तो मैंने कहा सिंबल आपका रखने का मतलब ये है कि मैं अपनी पार्टी को मर्ज कर दूं, तो मैं मर्जर के लिए बिल्कुल तैयार नहीं हूं।
हम्म।
मैंने 22 सीटें जिताई थी लोकसभा में, और अगर आप मेरे साथ ये गद्दारी और बेईमानी करेंगे तो फिर विधानसभा में आप 25 से ज़्यादा नहीं जीत सकोगे। और फिर वही नतीजा हुआ कि विधानसभा में उनका जो हश्र हुआ वो सबके सामने है, लोगों को पता है।
हम्म। आपका ये दावा है कि इत्तेहाद मिल्लत काउंसिल, थोड़ा इस पे चूंकि एक फैक्ट आया है, आप ये कह रहे हैं कि आईएचसी है, आईएमसी, इत्तेहाद मिल्लत काउंसिल के सपोर्ट की वजह से 2009 के लोकसभा चुनाव में कांग्रेस 22 सीटें जीत पाई और 2012 में आपने सपोर्ट नहीं किया विधानसभा चुनाव में तो कांग्रेस 30 के ऊपर नहीं जा पाई, है ना?
समाज समाजवादी के अब मैं जरा सम आईएमसी जी, जी।
पर आप खुद भी तो एक ही सीट जीत पाए उस 2012 के विधानसभा चुनाव में।
न, नहीं, मैं मैं मैंने तो छोटा एक पौधा लगाया था, वो पनप रहा था।
हम्म।
और कांग्रेस के साथ अलायंस होने के बाद मेरे अक्सर जो लोग थे, जो मेरे कैंडिडेट्स वगैरह थे, उन लोगों का ये मन बन चुका था कि हमें कांग्रेस और आईएमसी के अलायंस में लड़ना है।
हम्म।
उसके बाद जब मेरा इनसे अलायंस टूट गया तो उससे मुझे बहुत नुकसान हुआ, बहुत नुकसान हुआ।
हम्म।
तो उसकी वजह से मैं सिर्फ एक जीत सका।
तो आपने Rahul Gandhi से कहा नहीं कि 2009 में जब गठबंधन हुआ था तब तो सिंबल की बात नहीं थी, अब आप सिंबल की बात क्यों ला रहे?
हाँ हाँ नहीं तो ऐन वक्त पे मुझे धोखा दिया ना, उसकी उसकी वजह से मेरी पार्टी को काफ़ी नुकसान हुआ और मैं कई जीत सकता था, मैं सिर्फ एक जीत पाया था।
हाँ।
तो कांग्रेस आज जिस संघर्ष में है वो अपनी उन्हीं बेईमानियों की वजह से जो उन्होंने सबके सब, सिर्फ मेरे साथ नहीं किया, उन्होंने पूरे मेरे समाज के साथ उन्होंने जो गद्दारियाँ की हैं। मैंने उस वक्त अपनी आंखों से देखा है कि हमारी सरकार का गृह मंत्रालय, बाकायदा गृह मंत्रालय और आरएसएस का नाजायज़ ताल्लुक़ बना हुआ था और उसी नाजायज़ ताल्लुक़ की वजह से देश में आतंकवाद ने जन्म लिया था।
जरा इसको समझाएंगे, ये बड़ी बात कह रहे हैं आप, बहुत बड़ा इल्जाम है।
बड़ी बात, मैं बड़ी बात नहीं कह रहा हूँ, जो जो सबके सामने है। मैं आज भी आपसे ये सवाल करता हूँ कि 2014 से पहले जो हिंदुस्तान जिन तकलीफ़ों से गुजरा है, जिस आतंकवाद से गुजरा है, रोज़ाना बम ब्लास्ट होता था, पेड़ों तक पे बम लटके हुए मिले हैं भाई हमें, कचहरी पे हो रहा है, ट्रेनों में हो रहा है, जगह जगह पब्लिक प्लेसेस पे हो रहा है, जगह जगह जो आतंकवाद हुआ करता था, जो बम रोज़ाना फटता था, वो बम चौदह के बाद से कहाँ गायब हो गया?
हम्म।
मैं मैं तो देश से सवाल करता हूँ, ये वो बम चौदह के बाद से कहाँ गायब हो गया जो चौदह से पहले रोज़ाना फटता था?
सरकार का ये कहना है कि हमने सख्ती कर दी इसलिए अब आतंकवाद की घटनाएं नहीं होती हैं।
आतंकवाद, सच्चाई ये है कि हिंदुस्तान का कोई भी मुसलमान आतंकवादी न था कभी और न कभी होगा।
हम्म।
मुसलमान अपने देश से प्यार करता है, देश के संविधान से प्यार करता है। मुसलमान अपने देश में बम मारने का काम नहीं कर सकता। थोड़ा बहुत आतंकवाद मैं वहां तक मान सकता हूं, कश्मीर तक, कश्मीर तक के आतंकवाद की मैं जिम्मेदारी नहीं लेता।
हम्म।
और कश्मीर की उन तमाम एक्टिविटीज़ की बाकी हिंदुस्तान के तमाम मुसलमानों ने कभी हिमायत नहीं की।
हम्म।
कश्मीर के अलावा अगर कहीं कोई बम ब्लास्ट हुआ है और उसमें मुसलमान है, मुसलमान का नाम आया है, तो मैं पूरे यकीन के साथ कहता हूं, पूरी जिम्मेदारी के साथ कहता हूं कि मुसलमान अपने मुल्क में बम मार ही नहीं सकता।
ये जो पूरा सिमी का नेटवर्क पकड़ा गया, इंडियन मुजाहिदीन का पकड़ा गया,
सा, सा, सारा का सारा बोहतान है। इंडियन इंडियन मुजाहिद नाम की हिंदुस्तान में कोई तंजीम नहीं। इंडियन मुजाहिदीन, मैं बता रहा हूं ना कि आरएसएस और गृह मंत्रालय के
आप कह रहे हैं कि पी चिदम्बरम मिले हुए थे आरएसएस से?
आरएसएस और गृह मंत्रालय के नाजायज ताल्लुक का नतीजा थी, बिल्कुल कतई तौर पे।
पी चिदम्बरम गृह मंत्री थे। आप कह रहे हैं कांग्रेस के नेता आरएसएस के साथ मिलकर काम कर रहे थे।
पी चिदम्बरम, पी कांग्रेस, आधी से ज्यादा कांग्रेस आरएसएस के एजेंडे को प-, पर चल रही थी। मैंने अपनी आंखों से तमाम चीजें देखी। इन, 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 इनसे पहले, चिदम्बरम से पहले कौन साहब थे वो?
जरा बताइए ना, थोड़ा लोगों को भी पता चले। हम्म। सुशील कुमार शिंदे रहे हैं, शिवराज पाटिल रहे हैं।
शिवराज पाटिल।
हम्म।
एल एटीन पूरा शिवराज पाटिल के पेट में है। एल एटीन मतलब ऐसी ऐसे बोहतान हमारे, मैं आज भी कहता हूं bjp को मैं बुरा इसलिए नहीं मानता कि ये खुल के सामने हमारे लड़ते हैं।
हम्म।
कांग्रेस को मैं इसलिए बुरा मानता हूं कि bjp ने हमें आतंकवादी बताया, हमारे ऊपर इल्ज़ाम लगाया कि ये आतंकवादी हैं, लेकिन कांग्रेस ने हमें आतंकवादी कह के पकड़ा, हमें जेलों में डाला, हमारे माथे पर आतंकवादी होने का टैग लगाया है कांग्रेस ने। ये, ये हमारे माथे पे जो कलंक लगाया है वो bjp से ज़्यादा उसके लिए अगर कोई मुजरिम है तो वो कांग्रेस है।